देश में नई सरकार का गठन हुए अभी दो महीने का वक्त भी पूरा नहीं हुआ है लेकिन बैसा आखियों पर बनी NDA की खिचड़ी सरकार में लगातार उठा पटक मची हुई है सरकार के सहयोगी कई मुद्दों पर अलग-अलग राय बनाये हुए हैं जिससे काटो भरी प्रधानुंतरी की कुरसी पर बैचे नरेंद्र मोधी के लिए लगातार मुश्किले खड़ी हो रहे हैं लिए वज़ा है कि विपक्षिस समय समय पर ये कहता रहता है कि ये सरकार चलने वाली नहीं है गिरने वाली है कि 5 साल के लिए गठित हुई सरकार में दो महीने के अंदर ही इतना उथल-पुथल मची हुई है और सहयोगियों के बीच दरार वा अलग-अलग मत है पांच साल कैसे कटेंगे इस पर वाकई में शन से बना हुआ है एक और जहां सरकार में शामिल सहयोगी भाचपा के लिए राज्य चुनावों में मुश्किले खड़ी करें हैं तो वही दूसरी और आपस में ही शक्रा कर और एक दूसरे पर विरोध करके सरकार के ये सहयोग खत्रे में पड़ सकती है कई सरकार में शामिल द आरक्षण के मामले पर अलग-अलग रहागला आप रहे हैं देश की सर्वोच अलालतने हाल ही में अपने फैसले में अनुसूचित जाती और अरक्षण के अन्दर में कोटा दिया जा सकता है और राज्य सरकार ऐसा कर सकेंगी जब से सुप्रीम कोट ने यह एतिहासिक फैसला सुनाया है तब से ही NDA सरकार के अंदर जो है वो उधल पुदल मची हुई है और All Is Not Well की स्थिती बनी हुई है तो कि इस फैसले के बाद से NDA की घटक दल इस पर अ पुद जता है तो वहीं दूसरी और मोदी की तीसरी बार प्रधान उंतरी की कुरसी तक पहुशाने में एहम भूमिका निभाने वाले आंध्र प्रदेश किसी है संद्रबाबु नाइडू की पार्टी टेलुकू देशन पार्टी ने अदालत के फैसले का स्वागत किया है और इस फैसले पर अपना समर्थन दिया है। पासवान ने कहा कि आरक्षण के लिए दलितों पर क्रीमी लेयर का कॉंसेप्ट लागू नहीं किया जा सकता। प्रमुख ने कहा कि आरक्षण को एक सकरात्मक कदम के रूप में सम्विधान में शामिल किया गया था। क्योंकि सदियों से दलितों को सामाजिक भहिशकार का सामदा करना पड़ा है। क्रीमी लेयर्स का निर्धान उनकी सैक्षिक और वित्ती स्थिती से होता है। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वे कितने पढ़हे लिखे या संपन है। समाजिक संद्शनाओं में उनकी स्थिती वास्तव में नहीं बदली है। पासवान ने सपष्ट किया कि समीक्षा याची का दायार करने का निर्णा पूरी तरह से उनकी पाची द्वारा लिया गया है। इसलिए बाचपा की साथ किसी भी तरहा का परामर्ष नहीं किया गया है। उस हर भुया महतर जाती के लोग जो लोग हैं उन्हें आरक्षन का लाब नहीं मिल पाता। गरीब और गरीब हो रहा है इस जाती के लिए लोग कितने इंजीनियर आईएस या आईपिएस हैं। जो लोग आज नराजगी जता रहे हैं उसी चार जातीयों के लोगों को आरक्षन का लाब ज्यादा मिलता है। यानि शेडियूल कास्ट के लोग ही 76 साल से आरक्षन का लाब ले रहे हैं। उन्हें ने कहा कि चुराक पासवान को समझना चाहिए। किसी पासवान जाती को ही आरक्षन नहीं मिलेगा उस समाच में और भी जातिया है। साफे की चिराक के बयान पर बिहार में भी एक धड़े की ओर से कड़ी नराज की चताई जा रही है। मुख्यमंत्री के रूप में चंद्रबाबु नाइड़ो के दूसरे कारेकाल के दौरान टीडीपी ने 1997 में स्सी के भीतर चार्ज शुर्णिया बनाकर मीडिया समुदाय तक पहुचने की कोशिश की जो आरक्षन के लाप से वंचित महसूस कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने याद दिलाए कि टीडीपी ने 1996 में स्सी उप वर्गी करण पर न्याय मूर्ती राम चंद्र राजु आयोग का गठन किया था। मुदी ने मडिका समुदाय के उप कोटा के लंबी समय से चली आ रही मांग पर गौर करने के लिए एक समीती के गठन की घोषना की थी। भी कहने से परहेज कर रहे हैं। उसका कहना है कि पार्टी इस मुद्दे पर अपने विचार रखने से पहले सुप्रीम कोट के हालिया फैसले का अध्यन करेगी। विभाजपा नेता और राष्ट्री अनुसूचित तेज्वाती और अनुसूचित जन्जाती आयोग के पूर्वत्यत। विजे सोनकर शास्त्री ने फैसले का स्वागत करते में कहा कि जो दलित इसका विरोत कर रहे हैं वे केवल इस पर नज़र रखे हैं। फैसले पर अभी तक खुल कर कुछ भी बोलने से बच रही हैं। वोट बैंक प्रभावित हो सकता है। और यह जो जग जाहिर है कि प्यम मोदी वा बीजेपी के लिए वोटों से बढ़कर कुछ है ही नहीं। उतनी यह स्टैंड यह नेरेटिव बनाते हुए लिया कि कॉंग्रस OBC का कोटा मुसल्मानों को देने वाली है। हुआ पीछे खाई वाली स्थिति है जिससे की वो अब निकल नहीं पा रही है। कि सुप्रीम कोट के इस कोटा में कोटा वाले फैसले पर इंडिया गड़मंधन भी अब एकमत नहीं है। तो वहीं कॉंग्रस भी इस मामले पर अब तक खुलकर अपनी कोई राय नहीं रख पा रही है। तकी कॉंग्रेस चासित राज्जर करनाटा को तेलंगाना में मुख्य मंतृम नहीं इस फैसले का स्वागत किया है जो एक बड़ा इशारा करता है। करनाटा के मुख्यमंप्री सिधार मय्या का सुप्रीम कोट के फैसले को एतिहासिक बताते हुए कहा कि फैसले की बतौलत आंतरिक आरक्षन के कार्यवयन में एक बड़ी बाधा दूर हो गई है। तेलंगाना में वीजेपी खुद सब कोट की बात करती रही है और मड़ी का समुधाय की उपकोटा की लंबे समय से चली आ रही मांग को लेकर पियम मोदी भी चर्चा कर चुके हैं। मायवती ने दलित हित की उचित वकालत नहीं करने के लिए भाजपा के नित्रत वाली केंद्र सरकार पर भी निशाना साथा। मायवती का कहना है कि SC और ST के आरक्षण के भीतर उपक बरगी करन की अनुमती के पैसले से हमारी पार्टी सहमत नहीं है। मिभी मार्मी प्रमुको चंद्रशेखर आजात ने भी इस वैसले का पर जो है वो आपत्ती जताई है। फिलहाल जिस सरह से आरक्षण के मुद्दे पर NDA में दोफाड हुई है और सरकार की सहयोगी दलों ने अपनी अलग-अलग क्राय रखी है। इस सरकार की स्थित्ता पर भी सवाल उठ रहे हैं। साथी इस दोफाड ने भाजपा पियम मोदी को भी मुश्किलों में डाल दिया है। फिलहाल अब देखना होगा कि आगे क्या क्या होता है और सरकार इस पर क्या हल निकालती है। इस खबर न फिलहाल बस इतना ही एसी तमाम राजपी खबरों के लिए बने रहे हैं और देखते रहे हैं फोर पियम। धन्यवाद।